सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। जय श्री कृष्णा दोस्तों, welcome to स्वाद SAFAR AUR ZINDAGI। ठंड के दिनों में बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है, स्टोर की जाती है, जिसे आप साल भर खा सकते हैं। तो इस, इसी तरीके से मैं आज आपके साथ स्पेशली मिर्ची की रेसिपी लेके आई हूँ। ये मोटी वाली मिर्ची है, हरी वाली, जो मार्केट में इस टाइम बहुत आती है ठंड के दिनों में, और ये हर साइज़ में आती है। थोड़ी पतली वाली है, इससे मोटी भी आती है। तो इसको आज मैं आपको एकदम स्पेशल तरीके से स्टोर करना बताऊंगी। इसकी एक रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। इसे खट्टी मिर्ची, दही मिर्ची भी बोलते हैं, और इसे आप बना के आप पूरे साल इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे मट्ठा लिया है और ये आधा लीटर जितना मट्ठा था, आधा किलो मिर्च बना रही हूँ। इस पर मैंने आधा चम्मच काला नमक डाला और इसके साथ मैं इसमें सफ़ेद नमक डालूंगी। आधे चम्मच से भी कम मैंने इसमें सफ़ेद नमक डाला। एकदम ताज़ा मट्ठा है, मेरे घर का बना हुआ है। और अगर आप चाहें तो इसके बदले इसमें दही भी ले सकते हैं, पर मट्ठा में डिप करने में थोड़ा सा इजी होता है। दही भी लेंगे ना तो उसको आपको थोड़ा सा पतला करना पड़ेगा। तो ये एकदम सही है, इतनी कंसिस्टेंसी इसकी, और बहुत ज़्यादा खट्टा और पुराना मट्ठा इसमें मत लें। अब मिर्च को मैंने बहुत अच्छी तरीके से धो लिया था, उसके बाद इसको पानी पोंछ दिया, ये एकदम सही हो गई। अलग-अलग शेप की है, कोई बहुत बड़ी है, कोई बहुत छोटी है। तो ये थोड़ी सी यहाँ से अगर ऐसे कुछ कट वगैरह हो तो इसको निकाल के अलग कर लें। ज़रा सी भी ख़राब मिर्च इसमें यूज़ मत करें, क्योंकि साल भर स्टोर करना है, तो अगर ख़राब रहेगी तो पूरी मिर्च सड़ा देगी। तो ये देखिए, इसकी डंडी ऐसे ही रहने देंगे, इसे नहीं निकालना है। और इसके बाद इसमें एक चीरा लगाएंगे, एक कट लगाएंगे, ताकि जब हम इसको डिप करें तो ये अच्छी तरीके से भीग जाए। इसी तरीके से मैं अपनी सारी मिर्चियों में कट लगा दूंगी। अगर आपको लग रहा है कि मिर्च बहुत बड़ी-बड़ी है तो आप बीच से वन बाय टू भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बीच से इस तरीके से लगाना है और इसको कट पूरा ऐसा अलग मत करिए, इस तरीके से लगाइए और लास्ट की थोड़ी सी जो चोंच है वो छोड़ दी। नहीं तो अगर आप इसको बिल्कुल बीच से एंड तक काट देंगे ना तो वो बीच से अलग हो जाएगी। तो इस तरीके से मैंने सारी कट कर दी। ये जो मट्ठा है ये मेरा एकदम रेडी है, सिर्फ नमक डालना है और कुछ नहीं डालना है इसमें। अब एक मोटी वाली या बड़ी वाली जो थाली होती है, परात वगैरह, उस टाइप से कोई बर्तन ले लें। बर्तन ऐसा ले जो आप अच्छी तरीके से इन मिर्चियों को फैला सके। अब एक एक करके सारी मिर्चियाँ मैंने इसमें डाल दी। इसको बहुत अच्छी तरीके से डिप करना है। कोई कोई तो बहुत ही बड़ी बड़े साइज़ की है, लेकिन मैंने इसको कट नहीं किया, ऐसे ही डाल रही हूँ। टेढ़ी मेढ़ी सी जो मिर्चियाँ होती हैं ना, वो और ज़्यादा अच्छी लगती हैं खाने में। तो सारी मिर्चियाँ मैंने इसमें डाल दी और एक एक करके इसको अच्छी तरीके से कोट करना है। बिल्कुल भी सूखी नहीं रहनी चाहिए, हर जगह से भीग जानी चाहिए। और इसको थोड़ा सा उंगलियों से खोल भी लें ताकि अंदर तक ये मट्ठा जो है वो चला जाए। और दो तीन चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, इसको पानी से हमें बिल्कुल बचा के रखना है, नहीं तो ये ख़राब हो जाएगी। और जो आपका मट्ठा है वो एकदम खट्टा बासा पुराना ना हो, ताज़ा ताज़ा होना चाहिए। अब ये जो परात थी जिसमें मैं इसको रख रही हूँ, इसमें एक एक करके ये सारी सेट कर दूँगी।
थोड़ी सी दूर दूर करके रख रही हूँ, जिससे इसको सूखने में अच्छी सारी स्पेस मिल जाए और इसको सबको सेट कर देंगे। अब आपको जहाँ पे आपकी बहुत अच्छी वाली धूप आती है, वहाँ पर आप इसको रखें। अगर आपके घर में बहुत तेज़ धूप आती है तो तो ये दो दिन में ही रेडी हो जाएगी। लेकिन अगर आपको कम धूप मिल रही है, आपके घर में कम धूप आती है तो कम से कम एक हफ़्ते का टाइम इसको लगता है। बहुत अच्छे से इसको सुखाना है। अगर थोड़ी भी कच्ची रह गई, सूखी नहीं तो ये फिर पूरी मिर्चियाँ ख़राब हो जाएगी। तो ये सारी मैंने डाल दी। अब ये जो मट्ठा बचा हुआ है, इसको चम्मच से इसके ऊपर डालूँगी। पूरी इसको जो है ना मट्ठे में डिप करना है पूरा का पूरा। तो ये चम्मच इसके अंदर अंदर तक मैं भर दे रही हूँ। बिल्कुल अलग टाइप की ये रेसिपी है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। महाराष्ट्र में बहुत बनती है और मुझे बहुत पसंद आती है। तो आज मैं आपके साथ भी ये रेसिपी लेके आई हूँ। आप भी इसको ठंड में बनाइए और पूरे साल एंजॉय करें इसको बना के। तो ये सारा मैंने डाल दिया। अभी ये जैसी दिख रही है, बाद में बिल्कुल एंड में इसका जो रूप है ना वो बिल्कुल ही परिवर्तित हो जाएगा, बिल्कुल अलग हो जाएगी। तो ये सारी की सारी हो गई। अब एक पतला कपड़ा लेंगे, ये इस तरीके का। आप चाहें तो रुमाल ले सकते हैं, चुन्नी ले सकते हैं, साड़ी का टुकड़ा ले सकते हैं, उससे इसको अच्छी तरीके से बाँध देंगे। अब बाँध के इसको हमको धूप में रखना है। कपड़ा लगाना इसलिए ज़रूरी है कि इसमें धूप भी जाती रहेगी और इसके बाद इसमें धूल भी नहीं जाएगी, तो अच्छी तरीके से ये सेफ़ रहेगा। अब मैं इसको ले जाके धूप में रख दूँगी। मेरे घर में बहुत धूप आती है तो मेरी तो दो दिन में बन के एकदम रेडी हो गई थी। आपके घर में कम धूप आए तो आप इसको रोज़ रात में उठा लें और दिन में फिर सुबह से इसको धूप में रख दें। तो ये इसी तरीके से बाँध के मैंने धूप में रख दिया। अब मैं दूसरे दिन आपको खोल के ये दिखा रही हूँ। दूसरे दिन ये देखिए इस तरीके से थोड़ी थोड़ी ऊपर से सूख गई है, लेकिन पीछे से अभी भी ग्रीन है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसको पलट देंगे। जो ग्रीन वाला पोर्शन है जो अभी सूखा नहीं है उसको ऊपर कर देंगे और जो पोर्शन सूख गया है उसको नीचे कर देंगे। मेरी एक दिन में इतनी रेडी हो गई थी क्योंकि बहुत तेज़ धूप थी। तो इस तरीके से इसको कर दें और बीच बीच में ना आपका जो कपड़ा है उसको खोल खोल के इसको चेक करते रहें कि कहाँ इसमें धूप लग रही है, कौन सी अच्छे से सूख रही है, कौन सी कम सूख रही है। कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ सूख गई और कुछ नहीं सूखी। तो ये देखिए ये एकदम रेडी हो गई मेरी दो दिन में। सूखने के बाद ये कैसे एकदम सूखी सूखी दिखने लगी। तो इसी तरीके से ये हो जाती है। अब मैं आपको एक दो फ्राई करके भी दिखा देती हूँ। इसको तेल में डालना है और बस एक दो बार इस तरीके से घुमाना है और ये एकदम रेडी हो जाएगी। तेल थोड़ा सा कम गर्म था जब मैंने इसको डाल दिया। ये दाल चावल के साथ, पराठों के साथ इतनी अच्छी लगती है, अचार का भी काम करती है और चटनी का भी काम करती है। ज़्यादा तेज़ ये होती नहीं है क्योंकि ये मोटी वाली मिर्च है। इसको इसी तरीके से हल्का सा फ्राई कर लेते हैं तेल में और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, बन के एकदम रेडी हो गई। आप इसको बनाइए, जितनी मर्ज़ी उतनी बनाइए, पूरे साल खाइए, गर्मियों में तो बहुत मज़ा आती है। स्पेशली दाल चावल के साथ ये बहुत अच्छी लगती है।
तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई किसी एयर टाइट डब्बे में भर के इसको स्टोर करके रखें। पानी से और हवा से आपको इसको बचाना है। और ये बिल्कुल जैसे आप अचार को सेव करके रखते हैं ना, वैसे ही इसको रखें, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। पूरे साल ये चलेगी। और जब भी आपका खाने का मन हो, इस तरीके से फ्राई करें और इसको एंजॉय करें।